नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर एस के अग्रवाल आप सभी का ज्योतिष सुख समृद्धि उपाय में स्वागत करता हूं। साथ ही आप लोगों से मिल रहे प्रेम का दिल की गहराई से अभिनंदन करता हूं। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे कि कृतिका नक्षत्र में जन्मे जातक की क्या विशेषताएं होती हैं। कृतिका नक्षत्र आकाश मंडल में कुल 27 नक्षत्रों में तीसरा नक्षत्र है। इसका पहला चरण मेष राशि में व बाकी तीन चरण वृषभ राशि में आते हैं। कृतिका नक्षत्र के स्वामी सूर्य देव हैं। इस नक्षत्र के पहले चरण में जन्मे लोगों की राशि मेष होती है, जिनके स्वामी मंगल हैं। वह शेष तीन चरणों में जन्म लेने वालों की राशि वृषभ राशि होती है, जिसके स्वामी शुक्र हैं। इस नक्षत्र में जन्मा जातक प्राय बुद्धिमान, तेजस्वी व ईमानदार होता है। इन लोगों को रचनात्मक कार्यों में बहुत रुचि रहती है। ये लोग बाल की खाल निकालने वाले रहते हैं, मतलब किसी भी कार्य की जड़ तक पहुंचने के लिए तत्पर रहते हैं। इनसे झूठ नहीं बोला जा सकता। बचपन से ही ये लोग पढ़ने लिखने में अधिक रुचि लेते हैं, परंतु उच्च शिक्षा की प्राप्ति में इन लोगों को कई कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। इन लोगों में आत्मसम्मान का भाव ज़्यादा होता है। ये लोग अपनी इमेज अच्छी रखकर जीना पसंद करते हैं। घर परिवार में, कुटुंब में, समाज में इनकी छवि की अलग पहचान रहती है। लूज टॉकिंग कोई इनसे करे तो शायद उससे अपने संबंधों का दायरा ये लोग अलग कर लेते हैं। ये लोग जल्दी से किसी पर भरोसा नहीं करते। साथ ही ये लोग अच्छे खाने पीने के शौकीन होते हैं। इन लोगों में धन कमाने की महत्वाकांक्षा ज़्यादा रहती है। हर काम को बहुत अच्छे से करने की इन लोगों में एक अजीब सी आदत होती है। ये कह सकते हैं कि इनकी नेतृत्व क्षमता कमाल की होती है। ये लोग अपने पार्टनर के प्रति बहुत ईमानदार रहते हैं, फिर भी वैवाहिक जीवन बहुत सुखद नहीं कहा जा सकता, क्योंकि ये अपने पार्टनर से कुछ ज़्यादा ही उम्मीद रखते हैं। इन लोगों का भाग्योदय जन्म स्थान से दूर जाकर होता है। काम के प्रति दबाव के चलते इनके व्यवहार में रूखापन देखने को मिलता है, जिससे इनको कई बार नुकसान उठाना पड़ता है। स्वास्थ्य के प्रति सचेत रहना चाहिए इन लोगों को। नाक संबंधित रोग, श्वास संबंधी रोग, पेट संबंधी रोग व नसों से संबंधित रोग जैसे माइग्रेन, थायराइड बनने की संभावना ज़्यादा रहती है। ये लोग मीठा खाने के शौकीन ज़्यादा होते हैं।
मकान वाहन का सुख मिलता है, परंतु उससे संतुष्टि नहीं मिल पाती। मतलब यह सुख इनके लिए संतोषजनक नहीं रहता, क्योंकि इनकी उम्मीदें कहीं ज़्यादा होती हैं उसके प्रति। ये किसी अजनबी व्यक्ति से बात करें तो बहुत ही शिष्ट व सभ्य तरीके से करते हैं। ये लोग बाहर से बेशक आपको डरे सहमे दिखें, परंतु किसी परिस्थिति का सामना बहुत निडर होकर करते हैं। उम्मीद करता हूँ बताई जानकारी आपको पसंद आई होगी। यदि आप घर बैठे अपनी कुंडली का संपूर्ण विश्लेषण करवाना चाहते हैं तो मैंने संपर्क सूत्र दिया है, आप एक छोटा सा शुल्क अदा कर कर यह सुविधा घर बैठे प्राप्त कर सकते हैं। साथ ही यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक चैनल नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब करें, ऑल पर क्लिक करें ताकि सभी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। ईश्वर की असीम कृपा आप पर, आपके परिवार पर सदैव बनी रहे। इसी आशा के साथ अब इजाज़त चाहूँगा। जय श्री राम।